असलाम अलेकूम और आखमत अल्लाही अबरकातों वेल्कम टो इन्स्ट्रमेन्गुरू बीडियोटूप सेनल में हम मुहांमद फोयदूल्ला आप लोका साथ हूं आज हम इस वीडियो में आप लोग का साथ शेयर करने वाला हूं इनिस्ट्रिमेन फॉसेस ट्यूब बेंडिंग थियूरी आप किस तरी के से इनिस्ट्रिमेन फॉसेस ट्यूब को डाबल ट्यूब को एक साथ में बेंडिंग कर सकता है इसका जो फॉर्मूला आज हम इस वीड आप्लोड होने का टाम आपको नोटिफिकेशन मिल जाए तो फिलीज वीडियो को इसकीप ना करें तक देखिए अगर आप वीडियो इसकीप कर दिया इसके फूल फॉर्मूला थियोरिय आपको मालूमत नहीं होएगा आपको मिस्टेक हो जाएगा इसके लिए एंट तक वीडियो देखना है तो देख सकते हैं हम डाबल ट्यूब को एक साथ में बेंड करना हूं जैसे की ट्यूबिंग के एंड से 100 mm डिस्टें हम हम अभी दोनों ट्यूब को एक साथ में हन्डे महीं किया तो अपको मर्किंगि करने का त्यूबिंग कर लिए लगाएंगा इसमें आपको द्यान देना है जो अपका म Fitz Jr 빼 से क्जा करना है जैसे कि आप से alef जैसे को राक करना है जैसे कि यह सिक ब्रवी में टम्याई नियुक्ट को कर के जैसे कि देख सकते हैं जैसे हम फिर से उसको लाइब में रखा एक मिलमकिंग एस में भी एह जरी को करना है जैसे कि मार्किंग वाला साइड हमसे लेप साइड है अगर राइट में है तो उसमें राइट साइड में रहेगा तो मार्किंग वाला साइड उसमें राइट को फॉलो करके उसको बैंड करना है 90 डिग्री बैंड करना है तो यह हमको यह 90 डिग्री बैंड हो गिया तो इसको दियान देना है मार्किंग को जो मार्किंग वाला साइड आपको बेंडर में कुंट सा साइड में राखा राइट में राखा या लेप में राखा लेप में रहेगा तो आपको यह जो बेंडर में राइट लेफ है उसमें फॉलो करना है तो जैसे कि आप लेप में रहेगा तो इसको नाइट में राखने का और रेट में राखेंगा तो को मार्किंग दोनों को चेक करका है अभी Чphr का बात अंतल यह से 150 mm distance में 45 degree आप से चाहिए त्यूब का सेंटर से आपको मर्किंग करना है जो 90 डिग्री बेंग किया उसका सेंटर से हम 150 mm में मर्किंग किया फिर से दूसर ट्यूब को भी से 150 mm में हमने मर्किंग किया इस तरीके से इसको मर्किंग करना है और आउटसाइट टू गर आउटसाइट फॉलो कर रहा है तो। आपको कितना चाये उन्हें से अपको मारकिग कि रहा닥 है और संटर कुर्ण से पकरने का तबी आपको सेट्द ली बराबर कितना अम चाये बडार कितना चाये को पेमेंग हम सेंटर में मार्किंग किया जान देसे कि अभी दोर्षा अपसेट का डिस्टेंस है 182 mm तो 182 mm को हम लोग 45 डिग्री में जब बैंड करेगा तो इसका फार्मूला है इंट्व 1.414 यह जो 150 mm में हम मार्किंग किया उधर से फिर 257 में मार्किंग करना है क्योंकि अपसेट का डिस्टेंस है 182 mm देख सकते हैं हम 257 में मार्किंग किया सेम दोनों त्यूब को 257 में मार्किंग करना है यह हमारा दोनों त्यूब को मार्किंग हो गया 257 mm जैसे वीडियो का शूरुत में आप लोगों को मैं ड 7 को मैंद करना है तो हमारा दोनों को मैंद में हो आब यह कुद्ध आपको 5 में रागने का जैसे कि's 1-5 में राखने का यह मर्किंग को 1-5 में करके फिर इंटर क Hessen уз sources pro ब्राइटेंगल कर लिया । अगर आप ब्राइटेंगल ने किया उसको एस्टेट वár turf來到 कि यहां करे तो इसको बात में सिधा नहीं कर सकता नहीं हो इसको ही जेट जर्फी डिग्रीद में बेन करने का तो इसको उफर द्यान देना है जैसे कि अब यह हमारा 45 डिक्री का बैंड हो गया एक दर से दुर्सा यह और एक इसमें अफसेट करें बैंड करेगा इसके लिए सेम नेक्स बैंड में बजी आपको 45 पॉलो करना है 45 में राख करके इसको 45 डिक्री बैंड करना है जैसे को 45 डिग्री में जब बेंट करना का तो 90 डिग्री में जब बेंट करेगा उसमें आपको राइट एंड लेफ फॉलो करना है क्योंकि उसको आगर राइट लेफ फॉलो नव किया तो अपको बढ़ाषोटा हो जाएगा अब सटट बेंट करने का टाइम आप फस्ट अपसेट राइट में रखके बैंड करेगा तो नेक्स अपसेट का बैंड भी सेम राइट में रखके बैंड करने का अगर आप 45 में रखके बैंड किया तो नेक्स अपसेट का जो बैंड है उसमें भी 45 में रखके बैंड करने का यह इसको उपर द्यान देना है तो जैसे कि हम फाइला और फोटिफवाइब में रख करके इसकी लिए नेक्स आपसेट जो हम बैंड कर रहे हुशको भी सेम्फोटिपव में RAKK बेंड कर रहा है तो दुनों बेंड का उफ़र आपको द्यान देना है अगर एक एक अपसेट आप राइट में राखा दुस्ता आप 45 में रखके बेंड कर दिया तो आपको यह अपसेट का जो डिस्टेंस है वह बड़ा शोटा हो जाएगा आपको एकजेक्ट नहीं मिलेगा इसके उपर द्यान देना है कि बोड़ सरा दोस्तों लोग को मिस्टेक हो जाता है तो अकर यह मिस्टेक ना करें आप फॉयला आपसेट 45 में राखा सेम नेक्स अपसेट भी 45 में राखके बैंड करना आप जैसे कि अभी हम दो ट्यूब को बैंड किया आपको देखा एकजेक्ट ली मिला सो दोस्तों अभी जो ट्यूब फास्ट वाला 90 बैंड किये हम लोग 90 से 790 mm डिस्टेंस में दोस्ता एक 90 डिग्री बैंड 20 में जाग एक 2 इसकी लिए हमने मार्किंग किया 790 में डिस्टेंस में तो इसको सेम लैप को टो करके जैसे किए मार्किंग व्लाब्स बेंडर में हम लइप अरा के बैंडर में लगा लागा या इसमानल लेप में फॉल्फ करना आप में वेले चाल हो करके उसको नैप जैसे आगर हम इसको राइट में रंकता था जो मार्किंग वाला सेट टो is में डूराइट हे I करना पड़ता हैसे तो इसको पर द्ना है कि आगकर 90 घ्री करना है आपको मार्किंग में अप्रिक मिल जा एग लिएक संग् visit inger करना है और वेन करना है पहले आपको सीधह यो बेन करना है और आक्सिस द्यान देना है तो इसमें कोई distance minus करना का ज़िरूध नहीं हें क्योंकि दूनों सेम डिस्टेंस में हम 90 दिक्री बेंड कर रहा है इसके लिए हम सेम मेजर में में दो ट्यूब को हमने एक साथ में बेंड किया तो नेक्स वीडियो में हम आपको कशा करने वाला हूं शेयर करेगा जो फोटीवैप है जो सकी नॉर्मल बेंडर में आर और एल नहीं रहता है रा मेरा यूटीब चैनल में अफ्रोट करेगा तो उस भी आप देख लिए तो आपको एक्जक्त मालूमात हो जाए कि कैसे आपको ट्यूबिंग बेंड करना है अगर आपको कुछ डाउट है तो फिलीज वीडियो में कमेंस करिए इंशल्ला आपका कमेंस का उफर द्यान देत प्रिकलीज यह उसमें मैं डिफरेंट टाइप में या असान तरीकस से त्योरी में बताया उस में जाके भी आप इसका ओर मालूमात कर सकते हैं जैसे कि देख सकते हैं हमारा ट्यूबिंग को इस तरीक से बना करके इसको या है सेम फॉर्मूला से अप भी आपका जो ट्यू कर दो